हेलो दोस्तों, आज हम बना रहे हैं बहुत ही डिलीशियस, सॉफ्ट, मॉइस्ट और melt in mouth cake. Yes, ऐसा केक जो मुंह में जाते ही घुल जाए। तो आज मेरे किचन में बन रहा है ये turkish milk cake, ऐसे moist sponge के साथ एकदम मस्त मज़ेदार क्रीमी फ्रॉस्टिंग, बस एक बाइट में ही मज़ा आ जाए। इसके लिए हम Eggless sponge बनाएंगे, पर रेसिपी शुरू करने से पहले ना अगारो के ओटीजी को मैंने 170 डिग्री सेल्सियस पर 10 मिनट के लिए प्रीहीट के लिए रखा है। और फटाफट से बाउल में मैंने डाल दिया आधा कप पिसी हुई चीनी और आधा कप से थोड़ा सा कम दूध डाला है मैंने। दूध आधा कप से थोड़ा सा कम ही डालना, दूध अगर ज़्यादा हुआ ना तो बैटर पतला हो जाता है, अगर बैटर पतला हुआ तो केक अच्छे से फूलता नहीं है, ठीक है, ये ध्यान रखना। थोड़ा सा वनीला एसेंस डाल देना। वैसे सारे मेजरमेंट्स मैंने डिस्क्रिप्शन में रख दिए हैं ताकि आप इन्हें इजीली फॉलो कर सको। और हाँ, बहुत लोग पूछते हैं आप एसेंस कौन से कंपनी का यूज़ करते हो, कलर कौन से कंपनी का यूज़ करते हो। तो दोस्तों ऐसे कुछ नहीं है, मेरे घर के पास जनरली ये ब्लू डायमंड का एसेंस मिलता है, मैंने इन्हें यूज़ करके देखा, अच्छे हैं, इसलिए मैं यही यूज़ कर रही हूँ। तो जो चीज़ें ईजीली अवेलेबल होती है ना, पहले वो ट्राई करना, ठीक है। तो सारी चीज़ों को मैंने यहाँ पर अच्छे से मिला दिया है। ये देखिए तेल भी कितने अच्छे से मिल गया है इसमें। अब एक छलनी लेकर छलनी में डालना ये 100 ग्राम मैदा, वन फोर्थ टीस्पून बेकिंग सोडा और three four teaspoon baking powder डाल देना। साथ में ही ये दस रुपीज़ का मिल्क पाउडर का सैचेस लिया है मैंने, लगभग एक से डेढ़ चम्मच मिल्क पाउडर है इसमें, इतनी काफ़ी है। तो ये सारी मिल्क पाउडर इसमें डालने के बाद सारी चीज़ों को अच्छे से छान लेना। दोस्तों नेक्स्ट वीक से वैलेंटाइन स्पेशल काफ़ी सारे वीडियो आने वाले हैं, तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर देना ताकि मेरे नए वीडियो का कोई भी नोटिफिकेशन आप मिस ना करो। और फाइनली मैंने बैटर में विनेगर डालकर मिलाया है और विनेगर डालते से ही आप देख सकते हो बैटर कैसे हल्का होने लगा है। बहुत लोग पूछते हैं क्या विनेगर डालने से केक खट्टा नहीं होता, तो नहीं दोस्तों, विनेगर डालने से केक खट्टा नहीं होता, तो विनेगर आप ज़रूर डालना, ठीक है। तो ये देखिए बैटर रेडी है। इसे छः बाई छः इंच के स्क्वायर टिन में मैंने डाल दिया है, पर अगर आपके पास स्क्वायर टिन नहीं है तो आप राउंड टिन भी इस्तेमाल कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अच्छे से टैप करके इसे मैंने अगारो के ओटीजी में थर्टी मिनट्स के लिए बेकिंग के लिए रखा है। और तब तक यहाँ पर गैस पर मैंने एक कढ़ाई रख दी है। इसमें डालेंगे वन थर्ड कप चीनी। फ्लेम को बिल्कुल लो रखना और चीनी को ऐसे फैला कर रखना। ये देखिए दो मिनट आप इसे ऐसे ही छोड़ दो ना तो चीनी मेल्ट होने लगेगी। तो एक बार चलाएंगे इसे हम। ये देखिए जब इस तरीके से चीनी मेल्ट होना शुरू हो जाए, सेंटर में इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए, एक बार इसे अच्छे से मिलाएंगे हम ताकि ये इवनली मेल्ट हो जाए और बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आए इसमें।
दोस्तों, अगर चीनी ज़रूरत से ज़्यादा जल जाती है ना तो फिर इसमें कड़वाहट आ सकती है, इसलिए ये चीज़ ध्यान से करना, ठीक है। और अब इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच घी। आप चाहो तो बटर भी डाल सकते हो दोस्तों, पर एक बार आप ऐसे ना घी डालकर ट्राई करना, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। बस अगर घी यूज़ कर रहे हो ना तो उसके साथ आप दो पिंच नमक ज़रूर डालना। अगर सॉल्टेड बटर इस्तेमाल कर रहे हो तो नमक की ज़रूरत नहीं है, पर अनसॉल्टेड बटर ले रहे हो तो नमक डालना ज़रूरी है। अब इनको अच्छे से मिलाने के बाद ना सेम कप से जिससे हमने चीनी मेजर करके ली है उसी से हम लेंगे ये फ्रेश Cream. तो वन थर्ड कप चीनी के लिए one third cup fresh cream को इसमें डालकर फटाफट से मिलाते जाना। फ्लेम को एकदम लो रखना, चाहो तो एक मिनट के लिए बंद ही कर दो तो भी चलेगा। आप देखोगे जैसे जैसे हम इसे मिलाते जा रहे हैं ना, इसका टेक्सचर चेंज हो रहा है। और फाइनली ये देखिए, बस दो मिनट में एकदम सॉफ्ट सिल्की कैरमल सॉस बनकर रेडी। आहा हा, बहुत ही ज़बरदस्त है ये। एक कटोरी में निकाल कर इसको थोड़ा सा नॉर्मल टेम्परेचर पर आने देते हैं। तब तक थर्टी मिनट में ये अपना केक भी बढ़िया से बेक हुआ है। जब अवन में बेक करते हो ना, ऊपर से हल्का सा क्रस्ट आता है केक में, तो इसे सॉफ्ट रखने के लिए अवन से बाहर निकालने के बाद दस मिनट आप इसे कपड़े से कवर करके रख सकते हो। ये देखिए बहुत ही बढ़िया स्पंज बना है। अब ना इसको मैं इस कांच वाले टिन में रख रही हूँ और इसी टिन में मैं केक का पूरा असेंबलिंग करूँगी। कांच का टिन यूज़ करने का बस यही पर्पस है कि दिखने में ये बहुत ही अट्रैक्टिव लगे और कुछ नहीं। तो आप नॉर्मल टिन में जिसमें इस केक को बेक करो ना, उसी में इसको असेंबल करो तो भी चलेगा, कोई बात नहीं। और अब हम क्या करेंगे ना, एक टूथपिक से या फोक से पूरे केक के ऊपर ऐसे होल्स बनाएंगे, इसे पोक करेंगे, क्योंकि इसमें हमें डालना है दूध वाला मिश्रण। ऐसे करोगे तो ही ये दूध को अच्छे से एब्जॉर्ब कर सकेगा, ठीक है। तो वही मिल्क वाला मिश्रण रेडी करने के लिए ना आप क्या करना, पहले आधा कप दूध लेना और उसमें एक चौथाई कप फ्रेश Cream डाल देना। वैसे आप चाहो तो whip Cream भी डाल सकते हो, पर फ्रेश Cream ज़्यादा टेस्टी लगती है ना, इसलिए मैं फ्रेश Cream ही प्रेफर करती हूँ। या तो आप चाहो तो इसकी जगह दूध की अच्छी गाढ़ी मलाई भी इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। इसी के साथ में ही दो चम्मच इसमें पीसी हुई चीनी डाली है ताकि ये दूध में जल्दी से घुल जाए। चीनी को दूध के साथ अच्छे से मिलाने के बाद ना मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा कैरमल सॉस, और इस कैरमल सॉस की वजह से ये मिल्क का मिश्रण और भी टेस्टी बना है दोस्तों। चलिए अब केक हल्का गुनगुना है, दूध नॉर्मल टेम्परेचर पर है, तो ये सही समय है स्पंज को दूध के साथ सोक करने का। तो अब हम क्या करेंगे, केक के ऊपर ये मिश्रण धीरे धीरे से पोर करेंगे। केक काफ़ी अच्छा सॉफ्ट और spongy बना है तो बड़ी आसानी से ये दूध को एब्सॉर्ब कर लेगा। थोड़ा सा दूध डालने के बाद ना पाँच दस मिनट इंतज़ार करेंगे हम, या तो आप ऐसे टिन को थोड़ा सा हिला सकते हो जिससे कि ये दूध आसानी से केक में एब्सॉर्ब हो जाए। चलिए अब जब सारे दूध को इसने एब्जॉर्ब कर लिया है, बचा हुआ दूध भी हम इसमें डाल देंगे।
और जब तक ये सारे दूध को एब्जॉर्ब करे, इसे हम थोड़ी देर साइड में रख देंगे। और तब तक यहाँ पर मैंने ये आधा कप व्हिपिंग Cream ली है, इसे अच्छे से व्हिप करके यूज़ करेंगे हम। व्हिपिंग Cream की क्वांटिटी आप चाहो तो इससे भी कम कर सकते हो। अब ये देखिए कितने बढ़िया से स्पंज ने सारे दूध को एब्जॉर्ब कर लिया है। अब इस पर हम लगाएंगे ये अपनी व्हिपिंग Cream। व्हिपिंग Cream को केक पर एकदम अच्छे से फैला कर लगाना, एकदम बढ़िया से प्लेन किया है मैंने इसे। वैसे टीन में एकदम ऊपर तक भरकर आप इसे लगा सकते हो। बस याद रखना इसके ऊपर हमें कैरमल की भी एक लेयर लगानी है, तो उस हिसाब से Cream की लेयर करना। तो बढ़िया से Cream लगाने के बाद ये अपना कैरमल सॉस इस पर डाल देंगे और इसे भी अच्छे से फैलाएंगे हम। दोस्तों अगर हमेशा आप वही चॉकलेट केक या सेम सेम फ्लेवर्स के केक बनाते हो तो एक बार इस तरीके का Milk Cake ज़रूर ट्राई करना आप, मुझे यकीन है आपको ये बहुत अच्छा लगेगा। अब कैरमल को फैलाने के बाद ना इसके ऊपर का ये डेकोरेशन बिल्कुल ऑप्शनल है, आप ना चाहो तो ना करो, पर इसे एकदम अट्रैक्टिव बनाने के लिए मैंने यहाँ पर बची हुई Cream से कुछ लाइंस बनाई है और अब टूथपिक की हेल्प से दूसरे डायरेक्शन में लाइंस बनाएंगे हम। एकदम सिंपल और सोबर डिज़ाइन है दोस्तों, पर बहुत ही अमेजिंग लग रहा है केक। इन केक के भी आप ऑर्डर ले सकते हो। इन्हें पैक करने के लिए मार्केट में ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक के टिन मिलते हैं, आप वो यूज़ कर सकते हो। और इसे कट करके सर्व करते समय आप चाहो तो फिर से प्लेट में एक्स्ट्रा मिल्क का मिश्रण दे सकते हो। तो दोस्तों ट्राई ज़रूर करना आप भी ये रेसिपी और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर भी करना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हो तो नीचे का लाल रंग का सब्सक्राइब बटन ज़रूर दबाना, साथ में ही बेल आइकन को भी क्लिक करना, जिससे आपको मेरे नए वीडियो के बारे में सबसे पहले पता चले। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Bye and take care.
Hmm.